हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं चीज़ potato bread. बनाने में बहुत ही आसान है और सबसे बड़ी बात तो है हम इसको बहुत ही आसानी से और बहुत फटाफट से घर में तैयार कर लेंगे। चीज़ potato bread बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक कप मैदा। मैदा हमने छान के रखा है। थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे। हम यहाँ पे डाल रहे हैं दो चम्मच घी। आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं या बटर भी डाल सकते हैं। अब हमने लिया है दूध, रूम टेम्परेचर पर है। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के आटा लगा लेंगे। मैदा को हमें टाइट ही लगाना है। देखिए हमने बहुत अच्छे से आटा लगा के तैयार कर लिया है। 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। चीज़ potato bread बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का आलू बॉईल करके रखा है, छील लेंगे। आलू को हमने छील लिया है। अब हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। बारीक वाली साइड से हमें कद्दूकस करना है। आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। आलू को कद्दूकस करने के बाद में हम डाल देंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक कम ही डालें क्योंकि हम आटे में भी नमक डाल चुके हैं, नमक हमने आलू में भी डाल दिया है, तो कहीं ज़्यादा ना हो जाए। बिल्कुल थोड़ा सा हम डाल देंगे ऑरिगेनो और थोड़ा सा हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चीज़ potato bread के लिए हमारा potato भी बिल्कुल रेडी है। आइए अब हम cheese potato bread बनाना स्टार्ट करते हैं। 10 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, आटे को चेक कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया से आटा लग के तैयार हुआ है। आटे को हमने गोल कर लिया है। अब हम इसको आहिस्ता से बेलना स्टार्ट करते हैं। हमने एक मोटी रोटी बना करके तैयार कर ली है। सबसे पहले हमने ली है एक चीज स्लाइस, इसको सेंटर में लगा देंगे। अब हमने ली है लगभग 100 ग्राम के आसपास mozzarella cheese. Potato cheese bread बनाने जा रहे हैं तो इसमें चीज़ तो ज़्यादा डलेगी ही और चीज़ से ही इसका जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा आता है, टेस्ट भी दुगना हो जाता है। अब जो हमने आलू की स्टफिंग तैयार करके रखी है वो हम इसमें बीच में लगा देंगे।
इस तरह से थोड़ा सा इसको हाथ से फैला देंगे। जो हमने चीज़ बचा के रखी है उसको हम स्टफिंग के ऊपर से लगा देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे छोटी सी बारीक हरी मिर्च काट के डाल सकते हैं, थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती भी काट के डाल सकते हैं, पर आज हमने यहाँ पे बिल्कुल सिंपल तरीके से bread बनाई है। एकदम अच्छी तरह से इसको इस तरह से कवर कर लेंगे। बहुत अच्छी तरह से हमें इसको कवर करना है ताकि चीज़ कहीं से भी निकले नहीं। जहाँ से भी खुला हुआ आपको नज़र आ रहा है वहाँ से इसको पेस्ट कर दें। ऑयल, घी या बटर जो आपको अच्छा लगे वो आप लगा सकते हैं। हमने हल्का सा घी लगा लिया है। अब आहिस्ता आहिस्ता हम bread को बेलना स्टार्ट करेंगे और सब तरफ से एक सा बेलेंगे। साइड चेंज कर लेंगे। चीज़ potato bread बना रहे हैं इसलिए हमें इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, मोटा ही रखना है, क्योंकि जो bread होती है वो थोड़ी मोटी ही होती है। देखिए हमने चीज़ potato bread को बना करके रेडी कर लिया है। अब आप चाहें तो माइक्रोवेव में भी इसको सेक सकते हैं, पर हम आज हम इसको पैन में सेकेंगे। चीज़ potato bread बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक पैन और पैन में डाल देंगे हम गार्लिक बटर। बटर मेल्ट हो गया है, तैयार की हुई bread को हम पैन में रख देंगे और गैस के फ्लेम को हमने लो किया हुआ है। लो फ्लेम पर हम इसको बहुत अच्छी तरह से बेक कर लेंगे। आप चाहें तो लिड भी लगा सकते हैं, पर हम लिड लगा करके बेक नहीं कर रहे हैं, हम इसको आज वैसे ही बेक होने देंगे। गैस के फ्लेम को हमें हाई या मीडियम नहीं करना है, लो फ्लेम पर ही हमें bread को तैयार करना है। इससे जो हमारी bread है वो अंदर तक बहुत अच्छे से सिक जाएगी। एक तरफ से bread हमारी सिकने लग गई है, दूसरी साइड भी हम बहुत अच्छी तरह से बटर लगा देंगे। हमने यहाँ पे गार्लिक बटर फ्लेवर के लिए यूज़ में लिया है। अगर आपको गार्लिक फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप नॉर्मल बटर भी यूज़ में ले सकते हैं। इसी तरह से साइड चेंज कर करके हम bread को तैयार कर लेंगे। देखिए साइड चेंज कर दी है हमने, कितनी बढ़िया हमारी bread बनके तैयार हो रही है। जितनी बार भी हम bread की साइड चेंज करेंगे उतनी बार ही हम ऊपर से बटर लगा देंगे। देखिए कितनी बढ़िया, कितनी क्रिस्पी और कितनी सुंदर हमारी चीज़ potato bread बनके तैयार हुई है। अभी हम इसको थोड़ा सा बेक और करेंगे। आप ज़्यादा क्रिस्पी पसंद करते हैं तो आप इसको थोड़ा और ज़्यादा बेक कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं bread कितने अच्छे से फूल भी गई है और साइडों से भी देखिए साइड्स खुलने लग गए हैं। बहुत ही बढ़िया से हमारी bread बनके तैयार हुई है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और फटाफट से गर्मा गर्म हम चीज़ potato bread को सर्व भी कर देंगे। potato cheese bread को सर्व करने के लिए हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। अगर आपके पास में पिज़्ज़ा कटर है तो आप उससे भी कट कर सकते हैं, वरना किसी भी सिंपल नाइफ से आप इसको कट कर सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया हमारी चीज़ potato bread बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, recipe को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक करें और चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much, have a nice day.